Hello friends, welcome to my channel Nishu's Zaika. मैं हूं निशु। आज हम बनाएंगे मसाला ओट्स, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको मीठा ओट्स नहीं पसंद है खाना तो आप इस तरह से बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस ऑन करें और उस पर चढ़ाएंगे पैन। पैन को गर्म होने दें, फिर इसमें ऐड कर लेंगे दो चम्मच तेल। तेल को गर्म हो जाने दें, फिर इसमें डालें थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा सरसों और इसे सौटे कर ले। इसके बाद इसमें ऐड कर लेंगे हम एक हरी मिर्च। एक हरी मिर्च काट कर डालें और इसे चला ले थोड़ा सा। इसके बाद इसमें ऐड कर लेंगे एक मीडियम साइज प्याज, बारीक काट कर डालें और इसे दो मिनट के लिए भून ले। ये मैं बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से बना रही हूँ, तो आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ दो मिनट हो गया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और इसे मिला लेंगे। और फिर इसमें ऐड कर लेंगे एक मीडियम साइज टमाटर। आप अपने पसंद के और भी सब्जी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे मटर, गाजर, शिमला मिर्च। और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पे दो मिनट हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे आधा कप ओट्स और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे आप ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं, डिनर में भी ले सकते हैं। तो यहाँ ये अच्छे से मिक्स हो गया। तो अब इसमें ऐड कर लेंगे पानी। तो आधा कप ओट्स में दो कप पानी ऐड करें और अब इसमें ऐड कर लेंगे टेस्ट के अनुसार नमक, थोड़ी सी चीनी। चीनी आप स्किप भी कर सकते हैं। और फिर इसमें ऐड कर लेंगे आधा चम्मच लेमन जूस। इससे बहुत ही चटपटा टेस्ट आता है। तो इसे अब हम दो से तीन मिनट तक कुक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं दो मिनट के बाद ये गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया और इसे मिक्स कर लें और गैस को ऑफ कर लेंगे। इसे नाश्ते में लेने से आपका वेट कंट्रोल रहेगा, उसके बाद ब्लड शुगर भी कंट्रोल रहेगा। तो ये बहुत ही हेल्दी डिश है, इसे ज़रूर खाएं। तो इसे हम आइए सर्व कर लेते हैं सर्विंग प्लेट में। तो ये हमारा मसाला ओट्स बनकर रेडी है। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाएं और पसंद आए तो इसे लाइक, share और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लीजिए, जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। Thank you, good bye.